Hello friends, welcome back to my channel AJ Ke Khatte Meethe vlogs। आज है 9 मई और एग्जैक्टली जो है टू मंथ्स के बाद जो है आज जो व्लॉगिंग स्टार्ट कर रही हूँ। मुद्दा ये है कि दो महीने तक क्यों नहीं की व्लॉगिंग, ठीक है। तो आप में से जो भी हमारे नियर एंड डियर हैं और जो हमारे क्लोज सर्कल में हैं, फ्रेंड्स है, फैमिली है, रिलेटिव्स हैं, नेबर्स हैं, उन सबको तो पता है, लेकिन कुछ ऐसे भी होंगे जिनको नहीं पता है तो उनके लिए बता देती हूँ। मेरी एक्चुअली सर्जरी हुई थी और सर्जरी के बाद कुछ कॉम्प्लिकेशंस ज़्यादा ही आ गई थी और जो है वो मैं टू मंथ्स के लिए, टू तो नहीं वन मंथ और फिफ्टीन डेज़ के लिए ऑलमोस्ट बेड रिडन थी। लेकिन अभी जो है पिछले पिछले पंद्रह बीस दिन से जो मेरी हालत ठीक है। सबसे पहले और सबसे ज़्यादा और सबसे बड़ा जो thanks है वो है तो भगवान जी का, है ना। माता नैना देवी का, लड्डू गोपाल जी, सारे भगवान जी का इतना बड़ा thanks है, इतनी बड़ी शुक्र है कि भाई मैं जो इस काबिल हो गई कि मैं दोबारा बोलने लगी हूँ और मैं जो है वो व्लॉग बनाने लगी हूँ और मैं इस काबिल हूँ कि मैं अपनी फैमिली के साथ हूँ अभी, है ना। सबसे बड़ा सबसे बड़ा thanks जो है वो भगवान जी का। और जो दूसरा बड़ा thanks होता है वो अपनी फैमिली का होता है, जिनकी सपोर्ट से जो है हम हैं वो, क्योंकि वही होते हैं उस टाइम पे जो हमारे आसपास हमारी केयर कर रहे होते हैं, ठीक है। तो सबसे बड़ा thanks मैं बोलूँगी वो है बाली साहब का, मेरे बच्चों का। तो मेरा सिंपल सा एक गॉल ब्लैडर रिमूव करने का सर्जरी हुई थी जो कि हमने प्राइवेट हॉस्पिटल में करवाई थी और जो है अच्छे से सोच के गए कि भाई प्राइवेट रूम मिल जाएगा, हाइजीनिक होगा और जो है वो अच्छा केयर मिल जाएगी वहाँ पे। तो जस्ट टू डेज़ के लिए गए थे और डॉक्टर ने खुद ही बोला कि भाई आप जो है टू डेज़ हॉस्पिटल में रहोगे, टू डेज़ आप घर में रेस्ट करोगे, तो जो है आप नॉर्मल चार पाँच दिन में आप नॉर्मल हो जाओगे। तो हम भी उसी लिहाज से गए थे। तो वो 9 March का दिन था और वो जो दिन था उसी उस 9 March को हम गए थे, जिसका व्लॉग मैं बना भी रखा है क्योंकि बिल्कुल लाइट मूड में गए थे, किसकी किसी बात को सीरियसली हमने ज़्यादा लिया नहीं कि बस दो दिन की बात है और बच्चों को नॉर्मल घर छोड़ के हम चले गए थे। तो जो है उससे नेक्स्ट डे, क्योंकि एक दिन तो वो आपको ड्रिप वगैरह पे रखते हैं, टेस्ट होते हैं, नेक्स्ट डे प्लान किया था उन्होंने ऑपरेशन के लिए, सर्जरी के लिए। तो जब मैं सर्जरी से बाहर आई थी, फोर और फाइव आवर्स पहले तो सर्जरी में मेरे लग गए थे और फोर और फाइव आवर्स के बाद आ, आई थी मैं बाहर। तो ये जो ड्रेन पाइप है और ये जो ड्रेन बैग है, इसको मैं साथ ही करके आई थी। ये मेरी साइड में मीन स्टमक के साथ, जैसे कि कह सकते हैं कि lower part of the belly के साथ ये अटैच्ड है। तो ये बस मैं ऑपरेशन थिएटर से आई थी तो साथ ही आई थी इसके, और बस फिर वही प्रोग्राम चला, दो दिन में निकाल देंगे इसको, पाँच दिन में निकाल देंगे, डॉक्टर बोलते रहे और हम वेट करते रहे, करते रहे, करते रहे। और एक के बाद एक प्रॉब्लम, दूसरी प्रॉब्लम, कभी ये ऑपरेशन, कभी वो ऑपरेशन, कभी ये सर्जरी, कभी वो सर्जरी, करते करते आज एग्जैक्ट टू मंथ्स हो गए हैं। आज 9 मई है और मैं इसको कैरी कर रही हूँ। लेकिन जैसा कि आप देख सकते हैं, अच्छी बात यह है, भगवान जी का शुक्र है कि अब ये पाइप जो है वो खाली रहती है। पिछले कोई दस दिन से बिल्कुल जो है वो इसमें जो है वो लीकेज नहीं हो रही है, लेकिन पहले जो है वो बाइल लीकेज होती थी बहुत बहुत ज़्यादा 400 टू 500 एमएल और वो ख़त्म होने का नाम नहीं लेती थी। तो <clears throat> चलिए वो लंबी स्टोरी है, अगले व्लॉग में बात करूँगी क्या से क्या हुआ, क्या से क्या नहीं हुआ, कैसे कैसे फेस किया, किस किस ने हमें सपोर्ट किया और किसकी हेल्प से, किसकी ब्लेसिंग से, प्रेयर से, आप सबकी ही अब ऑब्वियसली तो आज मैं इस काबिल हूँ कि मैं आपसे बात कर रही हूँ। लेकिन पहले जो है वो मैं बता दूँ कि मैंने बहुत ज़्यादा चीज़ों को मिस किया इन टू मंथ्स में, बहुत ज़्यादा चीज़ों को मिस किया। सबसे ज़्यादा मिस किया मैंने अपनी जॉब को, स्कूल को, बच्चों को, अपने जो हम जहाँ मैं पढ़ाना चाहती हूँ वहाँ पर बहुत बहुत ज़्यादा। और दूसरी बात को जो बेड बेड पे लेटे लेटे बहुत ज़्यादा मिस किया था वो था अपना काम, रूटीन का काम। जब हम बच्चों के लिए खाना बनाते हैं, उनकी केयर करते हैं, तो वो मेरे से काम नहीं हो रहा था। लगभग डेढ़ महीना जो है वो बिल्कुल काम नहीं किया। अब मैं पाँच सात दिन से जो है वो थोड़ा सा उठ भी रही हूँ और मैं काम भी करना स्टार्ट कर दिया है मैंने, और अब मुझे जो है वो थकावट भी नहीं होती और जो वीकनेस है वो बहुत ज़्यादा कम, इतना तो नहीं है लेकिन फिर भी मतलब आप बोल सकते हैं टेन ट्वेंटी परसेंट वीकनेस अभी है, लेकिन फिर भी मैं काम जो है वो करना मैंने स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि उससे मेरा मन लग जाता है और ऐसा नहीं लगता कि बेड पे पड़े रहो पड़े रहो, क्योंकि अब मेरी प्रॉब्लम जो है वो नाइन्टी एट परसेंट जो है वो सॉल्व हो चुकी है। और जो मैंने मिस किया है वो है व्लॉगिंग को, है ना। तो मुझे कितने सारे लोग, कितने सारे मैसेजेस आए बीच में, व्हाट्सएप पे, फ़ोन पे भी बहुत लोगों ने, बच्चों ने, मेरे कोलीग्स ने, फ्रेंड्स ने, बहुत लोगों ने बोला कि ma'am missing your vlogs, vlog आ क्यों नहीं रहे हैं, व्लॉग क्यों नहीं बन रहे हैं। तो मैंने बस ऐसे कैमरा पकड़ने को मन बहुत करता था, लेकिन उस टाइम कंडीशन बहुत ख़राब थी। तो जिन्होंने मुझे मिस किया, आज तो एक बार कमेंट बनता है कि ma'am yes I missed you, है ना, क्योंकि मैंने आप सबको बहुत ज़्यादा मिस किया। और इस बीच भी जब व्लॉगिंग नहीं भी कर रही थी तब भी पाँच सात जो है सब्सक्राइबर्स बढ़े हैं। नाइन एटी टू की फैमिली ऑलरेडी हो चुकी है, बस वन के होने में है थोड़ी सी ही देर है, क्योंकि जब मेरे को ये प्रॉब्लम स्टार्ट हुई तो वन के ऑलमोस्ट होने वाले थे, तो लगता था एक दो व्लॉग के बाद वन के हो जाएंगे, और सबने बोलना भी शुरू कर दिया था कि वन के बस होने वाले हैं। तो बस जल्दी से इस व्लॉग के बाद, इसलिए कि अभी मैं ठीक हूँ, <laughs> बस उस सपोर्ट के लिए जो है वो आज तो Subscribe बनता ही है और कमेंट भी कर, करना बनता है कि वी मिस्ड योर ब्लॉग और I missed your blog. Comment करना है, मिस किया है तो भी, नहीं मिस किया तो भी करना है, करके जाना है आज, है ना। तो मैं कोशिश करूँगी रेगुलरली व्लॉगिंग करूँगी जितना भी हो पाया, क्योंकि अब धीरे धीरे जब ये मेरी पाइप निकल जाएगी तो मैं स्कूल भी ज्वाइन करने वाली हूँ। सो अब मैं जो है वो अपने रूटीन जो है वो काम सारे स्टार्ट कर दूँगी, क्योंकि ऐसे अच्छा नहीं लगता ड्रेन पाइप के साथ आप स्कूल जा रहे हो, है ना। और कोई प्रॉब्लम हो जाए तो बेकार में प्रॉब्लम बढ़ाने वाली बात है। बड़ी मुश्किल से जो है वो ट्रैक पे आई है थोड़ी सी लाइफ, क्योंकि बच्चों के भी स्टडीज़ बंद हो गई थी, अमूल्य का कितना लॉस हो गया। जब पीजीआई में एडमिटेड थी तब भी अमूल्य को छुट्टियां करानी पड़ी। आदित्य का तो कुछ भी स्टार्ट नहीं हुआ, आदित्य की प्लस टू की स्टडीज़ थी, उसको कुछ स्टार्ट ही नहीं हो रहा था, क्योंकि वो हंड्रेड एंड वन परसेंट मेरे साथ ही इन्वॉल्व था, मेरी ही केयर कर रहा था।
बाली साहब का काम का लॉस हुआ, वो अपने काम पे नहीं जा पा रहे थे क्योंकि वो he was the only person जो मेरे साथ थे स्टार्टिंग से ही लेकर। फिर बीच में जैसे जैसे प्रॉब्लम्स बढ़ी, मेरी सिस्टर ने इतना सपोर्ट इतना सपोर्ट दिया, बच्चों ने तो हंड्रेड एंड वन परसेंट दिया, बच्चे दिन रात खड़े हैं, बाली साहब दिन रात खड़े हैं। मेरी सिस्टर अपनी जॉब छोड़ के इतने दिनों तक पीजीआई में मेरे साथ रही। ब्रदर ने इतने दिनों तक अपने काम पे नहीं गया जब मैं पीजीआई में एडमिटेड थी। सो उसकी इतनी सपोर्ट रही, दिन रात वो मेरे साथ खड़े रहे। उधर भाभी जो है वो बच्चों के लिए खाना बना रही, हमारे लिए खाना भेज रही है है ना। तो वो उसने भी अपने मीन्स अपनी भी सारे काम छोड़ने पड़ते हैं जब आप पूरी एक फुल फ्लेज्ड फैमिली को कि आप केयर, एक्स्ट्रा केयर आपको जो है वो करनी पड़ती है। लेकिन उधर से पेरेंट्स जो परेशान होते हैं सो अलग है ना। तो इधर हमारे ताया जी की फैमिली है जो हैं सपना वगैरह, ठीक है, उनकी बुआ वगैरह जितने भी थे, जबकि अपनी उनकी मदर की जो है वो काफ़ी जो है इस बीच में हालत ख़राब रही, लेकिन अभी वो बेटर हैं। तो उन सबने भी मेरे बच्चों का भी ख्याल रखा, मुझे भी पूरी सपोर्ट, हाल चाल पूछना, सब सब सब। तो लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने हमें सपोर्ट किया और हमारी केयर की, हमारे नेबर्स, फ्रेंड्स, है ना, उनके मैसेजेस आते रहे। तो बहुत सारे लोगों के मैसेजेस को मैं जवाब भी नहीं दे पाई। शुरू में तो मेरी बिल्कुल बुरी हालत थी, मन नहीं करता था फ़ोन देखने का, फ़ोन उठाने का। लेकिन आप सबका, भगवान जी का, रिलेटिव्स का, फ्रेंड्स का, फैमिली का, सबका सबका थैंक्स थैंक्स थैंक्स. तो 9 March का जो मैंने व्लॉग बनाया है वो ज़रूर मैं आपके साथ शेयर करूँगी, आप पहले वो देखेंगे, फिर मैं आपको बताऊँगी 9 March के बाद क्या क्या हुआ। Thank you very much to you all for watching the vlog. Stay tuned for my next vlog.